हाई फैमिली दोस्वागत करते हैं आपका ममा की रेसोई चैनल पे तो आज हमें कुछ इंट्रेस्टिंग चटपटा खाने की इच्छा कर रहे थी तो हमने सोचा कि क्यों न वह आपके साथ भी हम शेयर करें और एक अच्छी सी फ्यूजन रेसिपी है तो जरूर इस वीडियो हम आपको बताएंगे कि यह कैसा बनता है तो मम्मी आप कुछ खहना चाहेंगे सबसे पहले तो हाई दोस्तों आप सभी का स्वागत है ममा की रेसोई में तो आज हम बनाएंगे नए तरह का पीजा चार्ट तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनाते हैं तो यह मैंने पीजा मिर्च लिए क्योंकि एक बेस के लिए हम तयार कर रहे हैं कुएंटिटी आप जो भी सारी वेजटेबल से जो भी इंग्रीडियंट्स जरने उनको आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो आधा मैंने टमाटर लिया है एक छोटा साइज का प्याज है अगर प्याज नहीं खाना चाहते हो तो प्याज को इसकीप कर सकते हो आप धर में बना रहे हो तो अगर प्याज लसन जो भी आप नहीं खाते हो तो उससे इसकीप कर सकते हो हरा धनिया डाल देंगे इसमें ये बुंदी है नमकीन बुंदी साधा बुंदी भी डाल सकते हो आप नमकीन बुंदी भी डाल सकते हो थोड़ी से हमने बीकाजी नमकीन लिये यह मठरी को मैंने क्रिस्ट कर लिया है थोड़ा सा में इसमें एक चमज करीवन केचप डालेंगे एक चमज हरे धनिय की चट्नी चाट मसाला डालेंगे तो वन पूर चमज करीवन चाट मसाला और इन सबको मिक्स कर लेंगे तो आपने इस तरह से बना के देखा है किया कभी पीजा बजार में तो ऐसा मिलता नहीं होगा तो आप घर पे तो बना के खाई सकते और यह काफी अच्छा लगता है काफी लोगों के लिए तो सिर्फ यही मिक्स रेडी किया और यहीं चाट रेडी हो गई है लेकिन हम इसको और थोड़ा से आगे क्यारी फॉरवड कर रहे हैं कुछ नए इंट्रेस्टिंग स्टाइल को और यह आप एक तरीके से पाटी आपटाइजर के रूप में भी इसक सकते हो तब बेस पर हम टोपिंग कर लेते हैं या तो पीजा सोस भी लगा सकते हो अगर आपके पास पीजा सोस नहीं हो तो यह एक चमच केचप और एक चमच हरी चटनी इनको मिक्स कर लेंगे वैसे तो हम इसको एकदम इंडियन स्टाइल में बना रहे हैं इसलिए हम अब इसको हम लगाने के बाद इस पे हम थोड़ी सी डाल देंगे मौजरेला चीज मौजरेला चीज आप अपने अकोडिंग कम जआध जाधा कर सकते हैं ज़िन प्संद और ज़िस दोन कम पशंद यह कम क्वाड़ी और नहीं खा सकते हो गर में अपनी चोईस होती है आप इसमें चाट बनाई है इसे रख देंगे अब को आप इसी तरह भी खा सकते हैं तो आप यह नहीं कि पीजा आप जैसे रोटी मोटी बना के भी आप बना सकते हो हेल्दी बनाना चाते है तो ग्यों के आटे का आप बना लीजिए पीजा और फिर बना ले तो यह मैंने पूरी फिलिंग डाल दिये अब हम थोड़ी सी उपपर डाल देंगे मोजरेला चीज पीजा में तो जितनी ज्यादा चीज होएगा उतना ही मजाएगा और हमने अवन भी प्री हीट करने के लिए रख दिया है अब इसमें चिली फ्लेक डाल देंगे और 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 डाल देंगे तो यह हमारा पीजा टॉपिंग तयार हो गई है अब इसे हम बेक करेंगे कि इसमें कम से कम 10 मिनिट लगेंगे पस ज्यादा नहीं लगेंगे प्रीट होने के बाद तो समय ही नहीं लगेगा तो चीज मेल्ट होएगी तब तक इसे हमें बेक करना है 180 डिग्री सेर्शिय पे 10 मिनिट के लिए कर लो हम जब तक हम इसको बेक करेंगे छीज मैल्ट हो गई और बेक भी ऊगए है अजकी तरह कॲिसक्रस्पी हो गया है अब इसे हम निकाल लेंगे तो देखे कितना अच्छा बना है दिखने में सुंदर दिख रहा है खाने में अच्छा हो गई अब इसे मैं कट कर लेंगे करने में ही क्रिस्पिन आपता चब रहा है जो बजार के मंगाते ना उसमें तो बिलकुल टॉपिंग ही नहीं आती तो मुझे तो मजार वाला में आइनी आता पता नहीं किये और हम उसको बजार के ही अच्छ लगते हैं अब किस्पी सिखा है एक पीस उठाके दिखा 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 है तो देखिए कितना लाजवाब दिख रहा है ये खाने के इच्छा हो रही है देखते मुझे तो रुका ही नहीं जा रहा तो बस अब इसी के साथ हम वीडियो का एंड करते हैं और उमीद करते हैं कि आपको और हमारे जो व्यूवर्स हैं वो भी इस प्यूजन रेसिपी को जरूर ट्राइ करेंगे और हमें जरूर बताएंगे की उनके परिवार वालों को भी और उनके फ्रेंस को भी कैसी लगी है जरूर ट्राइ करेंगे तभी पता चलेगा अगर वो नहीं रेसिपी चाहते हैं और हम दिखाते हैं तो फिर तो बनाना बनता ही होनगा और ऐसी ही न्यू रेसिपीस के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो गर सकते हैं तो इसके आपको शॉर्ट वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह रेसिपी पसंद आएगी और अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि नए नहीं आपको रेसिपी चाहिए यह ओल्ड रेसिपी चाहिए तो चलिए फटाफट से अभी ठंडा हो रहा है तो हम तो इस रेसिपी को इंजॉय करते हैं और जल्दी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में बाइबाइ